देर पहले की वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब प्रधानमंत्री अपनी दो देशों की सफल यात्रा के बाद सीधे बेंगलुरु पहुंचे हैं। और हम आपको बता दें, बेंगलुरु पहुंचने के पीछे का जो मकसद है, जो कारण है, वो ये कि हम सभी जानते हैं कि अब से कुछ दिन पहले ही इसरो के हमारे वैज्ञानिकों ने चंद्रयान थ्री मिशन के जरिए जो हमारा लैंडर विक्रम था उसको बहुत ही सफलतापूर्वक, जो कि आज तक दुनिया के किसी भी देश ने, दुनिया के किसी भी मुल्क ने नहीं कर दिखाया था, उसको भारत ने कर दिखाया। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर, साउथ पोल पर भारत ने पहली बार और पूरी दुनिया में भारत पहली बार वहां तक पहुंचा है। और इसी खुशी में इसरो के तमाम वैज्ञानिकों के, इसरो की टीम को बधाई देने के लिए, उनके, उनका हौसला अफजाई करने के लिए सीधे प्रधानमंत्री दो देशों के विदेश यात्रा के बाद सीधे बेंगलुरु पहुंचे हैं। और अब से कुछ ही देर के बाद वो सड़क मार्ग के जरिए इसरो के वैज्ञानिकों के साथ मिलने के लिए वहां पे जाएंगे। हमारे सहयोगी तापस भट्टाचार्य इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तापस, हम इन तस्वीरों में देख पा रहे हैं प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं, क्या कुछ कार्यक्रम है आने वाले समय में?
जी बिल्कुल सही कहा आपने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त बेंगलुरु में पहुंच चुके हैं और थोड़ी ही देर में जो एचएएल जो एयरपोर्ट के बाहर एक छोटा एक जो जमावड़ा हुआ है लोगों का, उनकी एक झलक पाने को वो, वो उनसे मिलेंगे, उनको उनसे मिलके उसके बाद वहां से इसरो निकल पड़ेंगे, जहां पे जो कमांड सेंटर है, जहां से ये प्रधान ये जो साउथ पोल के लिए जो मिशन चंद्रयान थ्री का जो।
देर पहले की वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब प्रधानमंत्री अपनी दो देशों की सफल यात्रा के बाद सीधे बेंगलुरु पहुंचे हैं। और हम आपको बता दें, बेंगलुरु पहुंचने के पीछे का जो मकसद है, जो कारण है, वो ये कि हम सभी जानते हैं कि अब से कुछ दिन पहले ही इसरो के हमारे वैज्ञानिकों ने चंद्रयान थ्री मिशन के जरिए जो हमारा लैंडर विक्रम था उसको बहुत ही सफलतापूर्वक, जो कि आज तक दुनिया के किसी भी देश ने, दुनिया के किसी भी मुल्क ने नहीं कर दिखाया था, उसको भारत ने कर दिखाया। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर, साउथ पोल पर भारत ने पहली बार और पूरी दुनिया में भारत पहली बार वहां तक पहुंचा है। और इसी खुशी में इसरो के तमाम वैज्ञानिकों के, इसरो की टीम को बधाई देने के लिए, उनके, उनका हौसला अफजाई करने के लिए सीधे प्रधानमंत्री दो देशों के विदेश यात्रा के बाद सीधे बेंगलुरु पहुंचे हैं। और अब से कुछ ही देर के बाद वो सड़क मार्ग के जरिए इसरो के वैज्ञानिकों के साथ मिलने के लिए वहां पे जाएंगे। हमारे सहयोगी तापस भट्टाचार्य इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तापस, हम इन तस्वीरों में देख पा रहे हैं प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं, क्या कुछ कार्यक्रम है आने वाले समय में?